हलो फ्रेंट्स स्वागत है आपका हमारे चानल करियर गुरू एक्सपोर्ट एक्सपर्ट्स क्लोबल में मैं आपका करियर गुरू हर्ष्थ हवन इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ कि अगर आप गुड का बिजनस करना चाहते हैं तो क्या गुड का बिजनस प्रॉफिटेबल है अगर आप गुड के बारे में जानना चाहते हैं अगर आप गुड को एक्सपोर्ट करना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक देखना बिलकुल ना भूलिए चलिए बात करते हैं गुड की दोस्तों हमारे यहाँ पे बहुत ही common चीज है बट हाँ अगर आप उसका business करेंगे या फिर उसको export करेंगे तो एक बात याद रखिए बहुत ही profitable business है कैसे जैसे सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि good की market या मैं कहूँ good कहा कहा कौन कौन से product में use होता है चलिए बात करते हैं good कौन कौन से products में use होता ह दोस्तों जब हम market जाते हैं अगर हम मैं बात करूँ food products की food products वो food products जो sugar free होते हैं आपने market में देखा होगा ऐसे products पे के बारे में और ऐसे products market में आज available हैं जो लोग अपने health किरपती बहुत conscious है जो लोग अपना weight reduce कर रहे हैं वजन reduce करना चाहते हैं वजन को कम करना चाहते है तो ऐसे product market में available हैं जिन पे लिखा होता है sugar free तो दोस्तों आप उन companies को भी target कर सकते हैं जो sugar free product बनाती हैं क्योंकि वोग शुगर का use नहीं करती शुगर के बजाए good का कुछ हद तक use करती हैं तो एक बहुत ही बड़ी industry सिर्फ इंडिया में ही नहीं पूरे world में आपको मिल जाएगी अगर आप इसको target करेंगे तो बहुत ही अच्छा profit कमा सकते हैं और बहुत ही अच्छे volume में आप काम भी कर सकते हैं ये तो बात रही food industry की इसके बाद बात करते हैं हम bakery products की दोस्तों हर जगा हर country में कहीं न कहीं कोई न कोई bakery का product तो बिखी रहा होता है तो दोस्तो bakery products में भी बहुत ही ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है ये गुड़ दोस्तों हमारे हाँ पे तो अच्छा खासा production है लेकिन फर्क क्या पड़ता है कि हम जानते नहीं है किसी product के बारे में वो product कैसे बिकेगा और उस product का market कहा कहा है यानि मेरा कहने का मतलब ये है कि उस product के लि तो सबसे पहले उसकी market के बारे में भी जानिये मतलब वो product कहां बिकेगा कौन है उसका consumer क्या वो raw material है क्या वो finished goods है तो आज मैं आपको इसी वीडियो में good के जितनी market है उसके बारे में बता रहा हूँ चलिए हमने बात किया था इससे पहले bakery product का अब आगे चलते हैं दोस्त तो सबसे बड़ी चीज बाहर के देशों में कहों और हमारे भी देशों में जो wine बलती है या जो alcoholic drinks बनते हैं उसमें भी good का इस्तेमाल अच्छा खासा होता है तो दोस्तों देखिए एक छोटा सा product है मुझे नहीं लगता शायद आपको पता भी होगा इसके बारे में या न पूड लेते हैं वेज करीज होती हैं वहाँ पे सांबर होता है रसम होता है तो ये इन product में भी good का इस्तेमाल बहुत अच्छा किया जाता है तो आप खुद सोचिए कि इतनी बड़ी market है और सिर्फ इंडिया की ही नहीं इतनी बड़ी market पूरे world की है आगे मैं ये भी profit है तो हैरान हो जाएंगे और आप कहेंगे अच्छा इतना profit है दोस्तों यही कारण है हम जब import export की training देते हैं तो इसमें सिर्फ import export करना ही नहीं सिखाते हम इसमें पूरा product selection आपको सिखाते प्रोडक्स की market के बारे में बताते हैं प्रोडक्स की countries के बारे में बताते हैं चलिए दोस्तों इसके बात बात करते हैं और कौन-कौन सी market को मैं target कर सकता हूँ अगर मैं गोड का business कर रहा हूँ देखे दोस्तों इसके बाद आप जैसे sweet dishes की market होती है sweets की market होती है मिठाई की market लगेट है जितने भी हलवाई हैं आप उनको टार्गेट कर सकते हैं आज कल शुगर-free मिठाईयां भी बन रही हैं तो आप उनको टार्गेट कर सकते हैं अगर मैं इसके बात करूं फार्मस्टिकल्स की तो दवाईयों मेडिसेंस में भी गोड का यूस होता है तो यानि आपक companies हैं जो दवाईयां मना रही हैं आप उनको भी target कर सकते हैं तो एक छोटी सी चीज और इतनी बड़ी market देखे दोस्तों मैं एक चीज बताना चाहता हूँ कभी कबार हमारी knowledge में ये चीज नहीं होती हमें लगता है कि ये product सिर्फ कुछ ही चीजों में इस्तेमाल होता है लेकिन knowledge ना होने के कारण हम अपने business को expand नहीं कर पाते आगे बड़ा नहीं पाते तो दोस्तों हमारी कोशिश यही रहती है कि आपके लिए नए से नए product लेके आए और अगर आपको किसी product की knowledge नहीं है तो अपने वीडियो के जरीए या अपनी classes के जरीए आपको ये पूरी knowledge दे गुड को आप फार्मसोटिकल जो के कते हैं companies हैं उनको target कर सकते हैं और इसके बाद अगर हमें बात करूँ candies की जिसे आप toffee भी बोल सकते हैं तो वहाँ पे भी गुड का इस्तेमाल होता है यानि confectionary items में भी आप गुड का इस्तेमाल होता है तो आप उन companies को भी target कर सकते हैं जो confectionaries, candy या टौफी में deal करते हैं तो देखा दोस्तों चली इसके बात बात करते हैं गुड की quality के बारे में देखे दोस्तों इसके बात बात करते हैं गुड की quality के बारे में देखे दोस्तों इसमें आपको lower quality भी मिल जाएगी medium भी मिल जाएगी और अच्छी quality भी मिल जाएगी अगर मैं बात करूँ export की तो organic goods सबसे ज्यादा export होता है अगर आप export की तरफ move कर रहे हैं आप नहीं चाहते कि हाँ मैं domestic में sell करूँ तो दोनों की quality में फरक आएगा देखे दोस्तों अगर मैं अपनी इंडिया के अंदर goods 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 को बेचूंगा तो एक बात ध्यान रखिए organic goods के खरीदार बहुत कम होंगे लेकिन अगर मैं export करूँगा तो बहुत ज्यादा मिलेंगे तो यह depend करता है कि आप goods को इंडिया में बेचेंगे या फिर goods goods को export करेंगे अगर मैं बात परूँ इसमें भी कि good में varieties कितनी होती है तो तीन तरीके की variety सबसे ज्यादा हो इसमें famous है और तीन तरीके का good सबसे ज्यादा export होता है और उसका business किया जाता है जैसे for example पहले हो गया जो हमारा normal good है जिसको हम sugar cane jaggery कहते हैं दूसरी variety हो गई इसकी palm jaggery और तीसरी variety हो गई इसकी coconut jaggery अब तीनों में difference क्या है तीन categories हैं एक sugar palm jaggery हो गया एक palm jaggery हो गया एक coconut jaggery हो गया तो तीनों में difference क्या है दे कि sugar के in jaggery या मैं कहूँ गन्ने से बना हुआ good ये आम तोर पर हम सारे खाते हैं नॉर्मल गुड में आता है तो नॉर्मल गुड को हम sugar के in jaggery कहते है एक है palm jaggery पाम jaggery क्या होता है ये गोड से जो हमारा नॉर्मल गोड है उससे ज्यादा मीठा होता है इसकी nutritional value बहुत ज्यादा होती है health benefits ज्यादा होते है इसके बाद बात करते हैं coconut jaggery की तो coconut jaggery जो है इन दोनों से ज्यादा मीठा होता है basically South India में इसकी market आपको ज्यादा मिलेगी वहाँ के लोग भी बहुत अच्छा business कर रहे है इस coconut jaggery का चलिए बात करते हैं अगर तीनों की की तीनों की health benefits क्या क्या है सबसे पहले बात करते हैं sugar cane jaggery की चलिए दोस्तों बात करते हैं कि अगर मैं कहूं सेहत के लिहाज से कौन सा good आपके लिए ज्यादा beneficial है और क्यों इनके demand है अगर मैं बात करूँ palm jaggery की तो इसमें iron, potassium और minerals की मात्रा ज्यादा है calcium भी इसमें ज्यादा पाया जाता है और जिन लोगों को कफ और cold होता है उनको ये remedy उनको ये medicine के रूप में दिया जाता है अगर मैं इसके बात बात करूँ coconut jaggery की तो coconut jaggery भी एक तरीके से antioxidants के रूप में इसमें भी iron और potassium की मात्रा ज्यादा होती है इसके अलावा magnesium की मात्रा भी ज्यादा होती है तो ये benefit है और इनी कारण से good का market इतना बड़ा है और ये export बहुत अच्छे price पे होता है चलिए बात करते हैं इसके बात अगर मैं बात करूँ कि आप कौन-कौन से countries में इसको export कर सकते हैं या कौन-कौन से states में कौन-कौन सी जगा ये आपको सस्ते rate पे मिलेगा और कितने में आप इसको बेच सकते हैं चलिए पहले बात करते हैं कौन-कौन से देश में आप इसको export कर सकते हैं देखे दोस्तों बात करते हैं कौन-कौन से देशों में आप गुड़ को export कर सकते हैं अगर मैं बात करूँ Mexico की तो Mexico में आप export कर सकते हैं कैनेडा में एक्सपोर्ट कर सकते हैं आप USA में एक्सपोर्ट कर सकते हैं तो ये देश हैं जहां पे आपको गुड का मार्केट बहुत ही अच्छा मिलेगा अब इसके बाद बताता हूँ कि अगर आपको गुड सस्ता खरीदना है यानि अगर आप कोई manufacturing unit नहीं डालना चाहते आप गुड directly purchase करके आप export करना चाहते हैं या आप अपना खुद का business शुरू करना चाहते हैं तो कौन सी state से आपको गुड सस्ते rate पे मिलेगा दोस्तों अगर मैं बात करूँ कौन सी state से आप गुड सस्ते rate पे खरीद सकते हैं तो सबसे पहले उत्तरप्रदेश है गुजरा से भी खरीच सकते हैं करनाटका से भी खरीच सकते हैं पंजाब से भी खरीच सकते हैं हर्याना से भी खरीच सकते हैं आंधर प्रदेश से भी खरीच सकते हैं यानि मैं एक चीज़ बताओं कि maximum हमारी जितने भी प्रीमियम states हैं आप उन सबी states से आप गुड खरीच सकते हैं आपको सस्ते रेट पे ये अवलेबल हो जाएगा चलिए अब बात करते हैं गुड को अगर मैं एक्सपोर्ट करूँ तो किस रेट पे एपरोक्स गुड बिखता है दोस्तों अगर मैं बात करूँ कि अगर आप गुड को एक्सपोर्ट करते हैं तो कम से कम 200 से 300% मार्जन में ये एक्सपोर्ट होता है अगर बात करूँ यूके की तो यूके में गुड 600 रुपे से 900 रुपे किलो तक बिख चुका है अब ये डिपेंड आप पे करता है आप कौन सी मार्केट टार्गेट करते हैं कौन सा प्रोड़क्ट टार्गेट करते हैं और अपने बिजनस को कैस इसलिए मैं आपको हर वीडियो में कहता हूं कि अगर आपको इंपोर्ट एक्सपोर्ट बिजनस करना है तो याद रखिए करियर गुरू के पास तो आना पड़ेगा तो दोस्तों सिर्फ इंपोर्ट एक्सपोर्ट बिजनस में हम आपको इंपोर्ट एक्सपोर्ट करना ही नहीं सिखाएंगे ऐसे ही धेरो प्रोडक्ट की नॉलिज में आपको देंगे बताएंगे आपको कहां से कौन सी चीज सस्ती मिलेगी और कहां कौन से देश में महंगी बिगेगी बहुत सी manufacturing industry है जिसके बारे में लोग नहीं जानते वो हम आपको बताएंगे तो मेरी एक request है व झाल